मैंने एक सिंपल कैलकुलेशन किया था कि पाव रोटी बनने के बाद और खाने तक तिये 90 दिन निकल जाते अमेरिका और यूरोप में पता है क्या कि गेहूं हर जगे होता नहीं कुछ जगे होता तो गेहूं बड़े बड़े ट्रक में भरके वहां तक जाता है जहां गेहूं को पीसने वाली चक्कियां लगी हुई है फ्लोर मिल्स वहाँ उनका आटा बनता फिर वो आटा ट्रक में भरबर के फिर वहाँ जाता है फिर जाकर उससे डबल रोटी बनती है फिर वो वहाँ से बनकर कहीं और जाती है फिर ऐसी चक्कर में 90 दिन निकल जाते है हमारे आयुरवेद शास्त्र में बागवट जी कहते हैं कि आटे को ज किसा हुआ आटा वो यह कहते हैं कि पंद्रह दिन से ज्यादा पुराना कभी भी मत खाना कि पंद्रह दिन मैक्सिमम वो भी गेहूं के लिए यह चना और मक्की और जुआरी इसके लिए तो साथी दिन कहा होगा साथ दिन से ज़्यादा पुराना नहीं खा सकते क्योंकि वो इक किस्सा है उसकी माइक्रो न्यूट्रियंट कैपसिटी लगातार कम होती चली जाती है तो अब आप बोलेंगे जी ताजा आटा कहां से लाएं चक्की है जिंदाबार हिंदुस्तान में हजारों लाखों वर्षों से आटा ताजा बनाकर रोटी बनाने की परंपरा है कि नहीं जो माता हैं यहां बुजर्ग हैं इन्होंने अपना गाउं देखा होगा अपने गाउं के घर की चक्की देखी होगी यह चक्की पर मैंने थोड़ा रिसर्च किया कि यह क्या अध्वुत चीज बनाई है हमारे रिशी मुनियों ने यह दुनिया की ऐसी अध्वुत मशीन है जो आपको ताजा आटा तो देती ही है आपके शरीर की स्वास्त के लिए और आपके अंदर की माश पेशियों को हमेशा फ्लक्सिबल रखती है और हमारे घरों में यह जो चक्की चलाने का काम माताएं करती रही है मैंने इन माताओं पर एक छोटा सा रिसर्च अभी पीछले साल पूरा किया मेरे एक दोस्त है आयरुवेद के चिकितसक है उनके साथ मिलकर वो गाओं में रहते हैं तो मैंने का आप गाओं की कुछ महिलाओं पर अध्यन करिए कि जो चक्की चलाती है इनके बारे में जरा पता करिए और जो चक्की नहीं चलाती पिसा हुआ राटा लाती है तो उनके जो चक्की चलाने वाली माताएं है उनके गाओं में 90 माताएं है किसी को भी सिजेरियन डिलीवरी नहीं हुई है चक्की चलाने वाली माताओं के पेरों में दर्द नहीं है चक्की चलाने वाली माताओं को कभी भी कंधा नहीं दुखरा गर्दन नहीं दुखरे नीद अच्छी आ रही है डाइबिटीज नहीं है हर्परटेंशन नहीं है ब्लड प्रेशर नहीं बड़ा है 48-50 बिमारियां नहीं है और जो माताओं पिसा हुआ आटा ला रही है कैप्टन कुक ITC का उनके घरों में डाइबिटीज भी है अर्थराइटीज भी है हाइपरटेंशन भी है यह भी है वो तो मैंने वो बैद्दी जी को कहा चे आप क्या मानते हैं यह जो चक्की चलाने वाली माता है यह ऐसा क्या विशेश काम कर रही है तो उन्होंने मुझे समझाया वो मेरे भी समझ में आया हम जब चक्की चलाते हैं तो एक दिन चला के देखिए तो आपको समझ में आते हैं सबसे ज़्यादा दबाओ पेट पे पड़ता है हाथ पे इतना नहीं है पेट पे दबाओ है और मा के पेट में एक एक्स्ट्रा ओर्गन है जो पिता के पेट में नहीं है जिसको गर्भाशे कहते हैं ये गर्भाशे आपके पेट के बिलकुल बीचों बीच हिस्से में चक्की चलाते समय सबसे जादा जोर वहीं है और गर्भाशे के बारे में आयुरुवेद के सारे रिसर्च और आधुनिक विज्ञान के सारे रिसर्च ये कहते हैं कि ये गरभाशे के आसपास के एरिया में जितना हलन चलन हो, उतनी इसकी flexibility है, flexibility माने मुलाइमियत, अंग्रेजी शाहिद आप समझ जाएंगे flexibility, मुलाइमियत, elasticity एक शब्द होता है अंग्रेजी में, elasticity, elasticity का मतलब जब चीज की जरूरत पड़े तो उसको तान देना, जब जरूरत पड़े तो उसको संकुचित कर दे, ये हमारे गरभाशे का सबसे बड़ा गुण है, इसी गुण के कारण बच्चे का जन्म होता है, और ये गुण को बनाए रखने में सबसे बड़ी भूमिका है हलन चलन, वहां आसपास मास पेशियां, उनका हलन चलन रहे, तो ये हलन चलन सबसे अच्छे तरीके से, मैंने खुछ चला के देखा चक्की, ये सबसे ज़्यादा पेट के हिस्से में होता है, तब मेरे समझ में आया कि जो माताएं नियमित रूप से चक्की चला रही है, उनको सिजेरियन डिलीवरी नहीं हो रही है, क्योंकि गरभाशे की इलास्टिसिटी मेंटेन है, तो आसानी से बच्चा बाहर आ रहा है, बिना किसी ऑपरेशन के, तब मुझे ध्यान आया, कि हमारी जो पुरानी माताएं हैं, उनके आठाट ददस बच्चे होते थे, कभी सुना नहीं कि सिजेरियन, वो दाई आती थी गाउं की, जो MBBS नहीं है, MD नहीं है, MS नहीं है, और बच्चे करा के चली जाती थी, ऐसे ही जैसे दाल पका के कोई चला गया, या चावल पका के कोई चला गया, हाँ, ऐसे होता है, तो हमने इस बात को जब ध्यान दिया तम मेरे मन में आया, कि इसको थोड़ा और बड़ा रिसर्च करना चाहिए, तो इसी चिन्नई में मेरे एक मित्र है, उनकी पत्नी और वो मिलके 15-16 साल से इसी विशह पे काम कर रहे है, कि बच्चे को बिना किसी डॉक्टर की मदद के या सीजर ओपरेशन के बाहर कैसे लाया जाए, तो उनका 15-16 साल का रिसर्च ये कहता है, कि ये सिर्फ चक्की की नुमती देता है, मा को साथवे महिने तक चक्की चलवाई जा सकती है, आठवे महिने में नहीं, फिर उसको बंद कर देना अच्छा है, और उतने साथ महिने की चक्की आपके लिए परियाप्त है, कि वो बच्चा बिना सीजर के हो, और जो बच्चे बिना सीजर के हैं, उन वो सब स्वस्त है, दुरुस्त है, तंदुरुस्त है, ब्रेन का डवलप्मेंट भी उनका अच्छा है, लॉजिक को डवलप करने की कैपिसिटी कलपना शीनता उनमें दूसरे बच्चों से जादा है, तो बागवट जी का सूत्र है, कि खाना बना तो 48 मिनट में खाएं, और बनाने वाली जो वस्तुएं है, जिनमें सबसे महत्तुपूर्ण है आटा, गेहूं का आटा 15 दिन से जादा पुराना ना खाएं, जवारी, बाजरी और मक्की का आटा 7 दिन से पुराना ना खाएं, दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइब, कमे और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंड्रोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें